Hi everyone welcome to study iiis अभी हम दिखेंगे मालाबार ग्लाइडिंग फ्रोग के बार में So मालाबार ग्लाइडिंग फ्रोग जो ए बहुत इंपोर्टन टॉपिक है For the UPSC, IS, BCS, SAC के लिए And ये जो मालाबार ग्लाइडिंग फ्रोग है अभी रिसेंटली नूस में है Okay, so is traffic के उपर मैं discussion करूँगा So, इसको उपर मैं explain करूँगा Okay, चलिए रिखते So basically news ये है, अभी रिसेंटली ये जो फ्रोग है, अभी रिसेंटली स्वोटेड हुआ है एट पुलाड में, नियर दा, कोजन चेरी में So, मालावार ग्लाइडिंग फ्रोग के बारे में देखेंगे तो मालावार फ्लाइग फ्रोग, ग्लाइडिंग फ्रोग और इसको बोलते है मालावार फ्लाइग फ्रोग बोलते है ये जो है, एक रेकोफोरीट ट्री फ्रोग स्पेसिस जो की मिलता है कहाँ पर यह वेस्टन घाट अफ इंडिया में यह फाउंड होता है सो बिसिकले साइन्टिफिक नेम इसका देखेंगे राकफरस मानावरी कॉस एंड कंजरबरेशन स्टाटर्स देखेंगे लीस्ट कंसर्ण, पोपुलेशन डिक्रीजिंग पोपुलेशन डिक्रीजिंग बार इंगे पूरा डिटल से हम देखेंगे आगे सो दा टार्म जो है ग्लाइडिंग फ्रॉग रिफर्स तु एबिलिटी इसका जो है यह फ्रॉग का एक एबिलिटी यह है यह क्या है इसका जब बोडी है उसको ब्रेक इन रिट्रेचिंग कर सकता है जो स्चरेचिं गर के इसली कर लोगन मेवेग बटमीन इस कुट सूस मेर्टिंग करे इसली करते है न ववर्विं बीटमन इसली टोस क्या होता ना मेल से जो हो छोटा देता है फिवल से सो इजो थेट्स में बताया था थेट्स जो है यह किसलिए मालाबारी जो फ्रोग है यह थेट्स किसलिए इसका जो पॉपलेशन क्यों कम हो रहा है है सव पिकासव एक तो हो गया मस्ट इपरन झिंद फिर्श टेस्ट शंट्राइन च्ट्रींस डैवलेमेंटल अकटिविटीज तॉक्सील केमिकल्स इसके लिए क्या है नोइंका जो पॉपलेशन है इसका डिक्रीच वह रहा है खिंस कॉ यह त्या है thank you